हेलो लिटिल सिंघम, आप सब कैसे हो? I hope कि आप सब बहुत ही अच्छे से अपने अपने घरों में होंगे। तो आज हम लोग क्या करने वाले हैं? क्लास फोर इन्वायरमेंटल स्टडीज़, पर्यावरण अध्ययन की चैप्टर पाठ छः सिक्स, ओमना का सफ़र का हम लोग लुत्फ़ लेंगे। क्या लेंगे? लुत्फ़, इंजॉय, मज़ा, आनंद लेंगे। तो चलो हम लोग स्टार्ट करते हैं कहानी। क्या कहानी है? तो ओमना, एक तरफ ओमना है और एक तरफ राधा है, दोनों का पक्की दोस्ती है, दोनों बहुत ही अच्छी दोस्त है, अंबुजा सीमेंट की तरह जो कभी टूटती नहीं है। तो हुआ क्या कि ओमना अपनी नानी के यहाँ जाने वाली थी केरला, और जो राधा थी वो अपने फैमिली के साथ जाने वाली थी कहाँ? केरला। किस लिए? तो हॉलीडे के लिए, छुट्टी मनाने के लिए। तभी होता क्या है, राधा से रहा नहीं जाता है, इतना वो एक्साइटेड रहती है, इतना बेचैन कि दो दिन का भी टाइम रहता है, टिकट उन लोग का हो चुका रहता है जाने के लिए। दो दिन पहले ही इतना स्पीड से साइकिल चला रही थी कि साइकिल बोला कि रुको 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 रुको, मतलब हम साइकिल तो तुम कुछ भी करोगी, और साइकिल से वो गिर जाती है और उसका अपना हाथ तो नहीं टूटता है, उसका पाँव टूट जाता है। किसका? राधा का। और क्या होता है, तभी डॉक्टर की एंट्री होती है। डॉक्टर बोलता है कि स्टॉप, अब तुम्हारा जो जर्नी है वो रुक जाएगा, अब तुमको क्या करना होगा, छः हफ्तों तक तुमको वेट करना पड़ेगा। किस चीज़ का वेट? अब कहीं भी आने जाने के लिए, क्योंकि तुम्हारा पाँव ही टूट गया है तो तुम चल कैसे पाओगी, अब तुम रेस्ट करो, आराम करो। दोनों बहुत ही दुखी होती है, राधा और ओमना, दोनों बहुत सैड रहती है। तभी एक आइडिया आता है, और आइडिया से क्या निकलता है? सॉल्यूशन, हर चीज़ का समाधान निकलता है। और सॉल्यूशन किसने निकाला? राधा की माँ ने। राधा की माँ ने बोला कि मेरे दिमाग में अभी-अभी एक आइडिया आया है। कैसा आइडिया? अरे ओमना, तुम जा रही हो ना बाबू, तो तुम जब जाओगी, सफ़र करोगी, तो तुम क्या करना, अपने साथ एक डायरी रखना। क्या रखना है? डायरी। और उसमें सभी बातें जो जो तुम देखोगी ट्रेन में, केरला में, और जो तुमको अनुभव होगा वो चीज़ तुम लिखते जाना। और जब तुम अपना डायरी लेके आओगी तो क्या होगा, वो डायरी जो है राधा पढ़ लेगी और तुम डायरी लिखोगी तो तुम्हारा ट्रेन में सफ़र भी अच्छा से कटेगा। तो दोनों को ये बात बहुत ही पसंद आई, बहुत ही अच्छा लगा। और इतना अच्छा लगा कि वो जल्दी से फटाफट गई अपने घर में और उसने क्या किया, कॉपी एक रख लिया अपने साथ, और उस कॉपी में वो सभी बातें वो लिखते चली गई। और इस तरह से उसका एक डायरी, जो सफ़र का, जो उसने सफ़र तय किया, अपना जर्नी तय किया, उसकी एक डायरी में उसने खूब अच्छे से लिख लिया। उसी डायरी को हम लोग क्या करने वाले हैं, तो अब हम लोग पढ़ेंगे कुछ पन्ने उसके डायरी के, ठीक है।
तो चलो हम लोग शुरुआत करते हैं। देखो यहाँ से ओमना की डायरी, आखिर ओमना ने अपनी डायरी में क्या लिखा? तो दोपहर का समय था, ठीक है, दोपहर का टाइम हुआ था और वो लोग क्या करती है, स्टेशन पर पहुँच जाती है। और स्टेशन पर पहुँचने के बाद <clears throat> हम लोग क्या करते हैं, जैसे कि हम लोग का टिकट रहता है तो सबसे पहले अपना नाम देखते हैं, अरे हम लोग का ट्रेन में टिकट बुक हुआ है ना, सही से हुआ है ना, सही जगह जा रहे ना हम लोग, नाम में सही लिखा हुआ है ना, कोई दिक्कत तो नहीं है टिकट में। तो वो वो भी क्या करती है, रिजर्वेशन चार्ट को देखती है और देखते देखते ही क्या होता है, जल्दी से ट्रेन प्लेटफॉर्म पे आ पहुँचती है। और जैसी प्लेटफॉर्म पे पहुँचती है, ट्रेन में बहुत ही ज़्यादा क्या रहता है, भीड़ भाड़ वो देखती है। अभी ट्रेन सुबह सुबह ही गांधी धाम गांधी धाम और कच्छ से चली ही थी और ट्रेन में इतना भीड़ भीड़ कैसे हो गया, इतना हलचल मच गई। एक ही दरवाजे से कुछ लोग उतर रहे थे तो कुछ लोग चढ़ रहे थे। इसी में क्या हो रहा था, धाका मुक्की धाका मुक्की, देखते हैं ना कैसे धाका मुक्की होता है। ए, ट्रेन का एक दरवाज़ा और उसी से कुछ लोग उतरते हैं, अपना सामान को उतारते हैं, तब तक ले कुछ लोग ज़बरदस्ती चढ़ने का कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे आप लोगों के लिए एक संदेश है कि जब भी आप लोग सफ़र करो ट्रेन से तो थोड़ा सा बच्चों ध्यान से, ठीक है ना, धक्का मुक्की नहीं करना। इससे क्या हो सकता है, आपको चोट लग सकती है और आपको नुकसान भी तो हो सकता है ना, ठीक है। तो अब क्या लिख रही है ओमना कि हम जैसे तैसे चढ़ गए अपनी सीट को ढूंढ कर और सामान जो था लगेज जो भी वो लोग लेके जा रही थी उस लगेज को ट्रेन की जो सीट के नीचे उन्होंने रख दिया बढ़िया से। कैसे हम जैसे ही ट्रेन में चढ़ते हैं तो अपना सीट सबसे पहले देखते हैं कहाँ है मेरा सीट, मेरा सीट कहाँ है, वो तो मेरा सीट है, वो मेरा सीट कहाँ चला गया, जल्दी से मेरा सीट वापस आ जाए, कुछ ऐसा। तो कुछ देर बाद टिकट चेकर पहुँच जाता है, टीटीई पहुँच जाता है, टिकट चेक करने वाला है कि कि क्या लोग सही सही से अपना सीट पर बैठे हैं, कोई ऐसा तो नहीं कि बिना टिकट का ही कोई चढ़ गया है, और ऐसा तो नहीं कि लोग अपने सीटों पे जो उनका सीट है वो उन, उन सीटों पे अब सही से नहीं बैठे हैं। तो ये सब काम कौन करता है, टिकट चेकर चेक करता है टिकट कि सब लोग सही से है कि नहीं है, ठीक है। अम्मा और अप्पा को नीचे वाली बर्थ मिली थी, क्योंकि कैसे होती है बर्थ, एक बर्थ, दो बर्थ, तीन बर्थ इधर हो गया, ठीक है ना, एक साइड इधर हो गया, वन टू थ्री, क्योंकि पेंटिंग बहुत कमज़ोर है बच्चों मेरा, और एक साइड में दो साइड में रहता है ना, इससे एक दो। तो वही बोल रहा है कि अम्मा और अप्पा को नीचे वाली बर्थ मिली थी, ये दोनों नीचे वाली बर्थ मिल गई थी, और उन्नी और मुझे बीच वाली ये मिली थी, अम्मा थी ओमना को और उन्नी को मिली थी, ठीक है।
और जो ऊपर का जो सीट था दो कॉलेज के लड़कों को मिली थी। ये चीज़ वो अपने डायरी में लिखती है। फिर आगे क्या होता है? On the other berths there is a family with two children, यानी वो अदर सीट पर वो देखती है, अदर बर्थ पे वो देखती है कि किसी फैमिली के दो बच्चे रहते हैं और they seem to be about our age, और वो उसी के एज के होते हैं। तो उसको बहुत ही एक्साइटेड होता है कि मैं इनसे क्या करूँगी, बाद में बात करूँगी, ठीक है। अब वो क्या होती है, खिड़की के पास बैठ कर लिखते रहती है। तभी अम्मा ने खाने का डब्बा खोल दिया। क्या किया? खाने का डब्बा खोल दिया और मुंह से पानी आने लगा। किसका? अम, ओमना का। वो देख के टिफिन, उसमें ढोकला था, चटनी था, नींबू था, चावल था, ठीक है ना, मिठाई, कितनी सारी चीज़ें लाई है अम्मा। वो बहुत खुश होती है और खुशी से बोलती है कि बस अभी इतना ही मैं लिखूंगी, पहले पेट पूजा फिर डायरी लिखा, ऐसा कुछ। उसके बाद क्या किया उसने, डायरी को लिखना बंद कर दिया और खाना स्टार्ट कर दिया। उसके बाद ये क्वेश्चंस आंसर्स है, तो इसको हम लोग देखेंगे बाद में, पर हम लोग कहानी में डूब जाते हैं ना। उसके बाद नेक्स्ट क्या होता है, दोपहर का खाना खाकर सब लोग सो गए, लेकिन ओमना को नींद नहीं आ रही थी। वो लिखती है अपने डायरी में, मैं खिड़की से बाहर देख रही थी, बाहर सूखे भूरे मैदान दिखाई पड़ रहे थे, कहीं छोटे छोटे गांव भी हमको दिखाई दे रहे थे। आप भी जब ट्रेन में बैठोगे ना तो आपको क्या दिखाई देगा, भूरे मैदान दिखाई देंगे, ठीक है ना। Sometimes we passed small villages, ठीक है, they seem to be flying by. Do you know that when the train is at a very high speed thing outside seem to running in opposite direction. वो कहती है कि जो चीज़ें जो थी ना वो ट्रेन के अपोजिट जाते हुए जाते हुए दिखाई दे रही थी, उल्टी दिशा में भागते हुए दिखाई दे रही थी, अपोजिट डायरेक्शन में, और ट्रेन बहुत ही हाई स्पीड से जा रही थी। फिर वो लिखती है, कुछ समय पहले तो बहुत गर्मी थी, अब शाम होने चली, शाम होने चली तो ठंडी ठंडी हल्की ठंडी ठंडी हवा बहने लगी और उसको अच्छा लगने लगा। और बाहर आसमान संतरी रंग यानी ऑरेंज कलर का दिखाई दे रहा था उसको। और वो बोलती है कि सूरज जो डूब रहा था ना, मैंने अहमदाबाद यानी ये अहमदाबाद में रहती थी, अहमदाबाद में कभी डूबते हुए सूरज पर इतना अच्छा से ध्यान नहीं दिया। कौन कहती है? Omna. We have just passed a station called Valsad. The train stopped for only two minutes, but even for the short time there were there was so much noise. Chai, garam chai, garam chai. One man was calling batata vada, batata vada. मतलब कि ओमना अपने डायरी में लिख रही थी कि मैंने देखा, क्या देखा कि जैसे ही वलसाड़ स्टेशन पर ट्रेन रुकी अभी दो मिनट ही स्टेशन पे रुकी थी कि स्टेशन पे खाने पीने की चीज़ों के लिए लोग क्या बहुत शोर कर रहे थे, जैसे चाय चाय, गरम चाय गरम चाय, कुछ इस तरह से। और ये है छोटा सा चित्र बना हुआ है, पेंटिंग बना हुआ है, जैसे कि ओमना यहाँ खिड़की पर बैठी हुई है, ठीक है ना, यहाँ बैठी हुई है और ये भूरे मैदानों को देख रही है, छोटे-छोटे गांवों को देख रही है, सूरज को देख रही है, संतरी रंग का सूरज को देख रही है, जिसे कि उसने अहमदाबाद में देखा ही नहीं था। और ट्रेन छुक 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 चलते जा रही है, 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 ठीक है, यही चीज़ है। एक तरफ से आवाज़ आ रही थी, वही बटाटा वड़ा, दूध, ठंडा दूध, ठंडा दूध, ठीक है ना। लोग प्लेटफॉर्म पर खाने की चीज़ें खरीद रहे थे, ठीक है। हमने तो खिड़की से ही केले और चीकू खरीद लिया। बोल रही है कि लोग भी चीज़ें खरीद रहे थे, हमने क्या किया, खिड़की से ही केले और चीकू खरीद लिया। मैंने साथ बैठे बच्चों से दोस्ती भी कर ली और सुनील और एन उसका नाम था उनका, वे अपनी दादी के घर कोझिकोड जा रहे थे। सुनील ने मुझे कहानी की कुछ किताबें दी। अब दोस्ती होती है तो दोस्ती जब होता है तो क्या होता है, बातचीत करते हैं हम लोग। तो उसी बातचीत में सुनील ने क्या किया, उसके पास एक कहानी की किताब थी, उस कहानी की किताब को किसे पढ़ने के लिए दे दिया, ओमना को। मैं थोड़ी देर पहले बाथरूम में हाथ मुंह धोने गई थी, लेकिन जैसी ही ओमना गई पता चला कि ले ये क्या हो गया, तो पानी ही ख़त्म हो गया। तो किसी ने कहा कि कोई बात नहीं, don't worry बच्चे, जैसे ही तुम जाओगे अगले स्टेशन पे वहाँ पानी भरा जाएगा, ठीक है। और ये आपका चैप्टर कहानी ख़त्म। और यहाँ पे कुछ पिक्चर दिया हुआ है और कुछ पहचानने के लिए बोला गया है। तो ये है कुली। कुली क्या करता है, तो सामान ढोने का काम करता है, लोगों को मदद करता है, लेकिन ऐसी नहीं करता है, इसके लिए पैसा लेता है, पैसा, ठीक है। ये है गार्ड, देखो हाथ में हरा झंडा, लाल झंडा, ये बतलाता है कि ट्रेन खुलने का टाइम हो चुका है और ट्रेन अभी रुकी है, ठीक है। और ये देखो ड्राइवर, ये है टिकट चेकर, ये काला कोट पहना हुआ लेकिन यहाँ ब्लू कोट दिखाया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे इसका जो चेस्ट में एक बेच लगा होता है जिसमें टी टी ई लिखा हुआ रहता है, ठीक है। और ये है रेलवे पुलिस, ये है आपका सफाई कर्मचारी और ये है आपका टिकट सेलर। तो ये सब चीज़ें दिया हुआ है। देखिए इनका काम क्या है, जैसे कुली, ये है कुली, यात्रियों के सामान ढोने में मदद करता है, लेकिन रुपए लेकर, बिना पैसा का कोई मदद नहीं, ठीक है। यहाँ पे कुली।
क्या है फिर ट्रेन गार्ड। ट्रेन गार्ड क्या करता है? ट्रेन के ड्राइवर को यात्रा शुरू करने का निर्देश देता है कि सफ़र स्टार्ट किया जाए, उसका निर्देश देता है। ये है टिकट, टिकट, टिकट कौन है? टीटीई यात्रियों की टिकट और पहचान पत्र जांच करता है कि यात्री ऐसा तो नहीं है कि बिना टिकट का ही ट्रेन में सफ़र कर रहे हैं, तो उसको पकड़ के उस पर फाइन कर देता है। और जो बाकी जो यात्री जो टिकट लेके सफ़र करते हैं उनका टिकट का जांच भी करता है। ठीक है, अब ये कौन है? देखो ट्रेन ड्राइवर, ये ट्रेन ड्राइवर गाड़ी चला रहा है, तो ये गाड़ी चलाने और नियंत्रण करने का प्रभारी होता है। ये है सफाई कर्मचारी, हाथ में सफाई का सामान लेके ये ट्रेनों और स्टेशनों की सफाई करते हैं। और ये है बुकिंग क्लर्क, रेलवे स्टेशनों पर यात्रियों का टिकट जारी करते हैं। और यहाँ पे आपका चैप्टर खत्म होता है। चलो जल्दी से फटाक से ना हम लोग क्या कहते हैं क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं। तो यहाँ पे दिया हुआ है पहला क्वेश्चन कहाँ है, तो यहाँ है, कहाँ है, यहाँ है। ट्रेन के डिब्बे के दरवाजे पर धक्का मुक्की क्यों हो रही थी? Why was it so crowded at the door of the coach? यानी जो कोच यानी डिब्बे का जो दरवाज़ा था, डोर था, उस पर इतनी धक्का मुक्की क्राउडेड क्यों हो रही थी? तो क्योंकि लोग एक ही दरवाजे से क्या कर रहे थे, उतर भी रहे थे, चढ़ भी रहे थे, तो उसमें ऑब्वियस सी बात है धक्का मुक्की तो होना ही था। ठीक है, यदि लोग आराम से कहते कि चलो ठीक है पहले आप उतर जाइए उसके बाद हम लोग चढ़ जाएंगे, तो इससे क्या होगा, धक्का मुक्की नहीं होता। लेकिन लोगों में धैर्य नहीं है, लोगों को जल्दी से लगता है कि कोई मेरा सीट लूट लेगा, मेरा सीट को कोई लेके भाग जाएगा, है ना, जल्दी से चढ़ेंगे तो सीट हमको मिल जाएगा। लेकिन इसी में क्या होता है, लोगों को कभी काल नुकसान पहुंच जाता है। अगर तुम यहाँ क्या दिया हुआ, क्या तुमने कभी ट्रेन में सफ़र किया है? ये तो देखो, ये तो लिटिल सिंघम आप लोगों को बताना होगा कि क्या आपने ट्रेन में सफ़र किया है, तो कब किया है, जल्दी से बता देना कमेंट करके। उसके बाद क्या है, अगर तुम सफ़र पर जाओ तो खाने पीने में क्या-क्या सामान लेके जाते हो? What food would you like to take with you when you travel और वाई? तो हम लोग चॉकलेट्स लेके जाते हैं, बिस्कुट्स लेके जाते हैं, पूरी सब्जी लेके जाते हैं, वाटर लेके जाते हैं, बिना पानी का कैसे जाएंगे बताइए, कोल्ड ड्रिंक्स लेके जाते हैं और मिठाई ईटीसी लेके जाते हैं। क्यों? क्योंकि ये हमारी पेट पूजा करते हैं, पेट का, पेट को जो भूख लगती है ना, चूहा कूदता है ना पेटों में, यहाँ वहाँ चूहा कूदते रहता है, तो उस चूहे को ये लोग शांत करते हैं। कौन? चॉकलेट, बिस्कुट, पूरी सब्जी, पानी, कोल्ड ड्रिंक्स ईटीसी।
टिकट चेकर के क्या क्या काम होते हैं? तो टिकट चेकर का काम क्या होता है? चेकर मीन्स होता है जांच करना। वो टिकट का जांच करता है, देखता है कि लोग अपनी अपनी जगह पर बैठे हैं कि नहीं बैठे हैं। Passenger and whether the passengers are sitting on their people seats or not, उसका चेक करता है, ठीक है। तुम टिकट चेकर चेकर को कैसे पहचानोगे? काला कोट पहनता है। Ticket checkers wear a black coat, ठीक है, जिसके सीने पर नेम टैग लगा होता है और जिस पर टी टी ई लिखा होता है। लिखा है T T E means travelling ticket examiner, यानी यात्रा टिकट परीक्षक बोलते हैं इसको। अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये पेंटिंग देख लीजिए, कैसे ट्रेन चल रही है। ट्रेन के चारों तरफ इतनी खूबसूरत वादियाँ है जिसमें इतने सुंदर सुंदर पेड़ पौधे, घर, छोटे छोटे गांव, मैदान, फील्ड, तालाब, बहुत सारी चीज़ें दिखाई देती है, पहाड़ें दिखाई देती है। जब ट्रेन से सफ़र करोगे तो आप बहुत सुंदर सुंदर पहाड़ें आपको दिखाई देती है, एक से एक आपको नज़ारा दिखाई देता है, ठीक है। अब क्या दिया हुआ है, ओमना ने खिड़की से बाहर क्या देखा? तो छोटे छोटे गांव गांव को उसने देखा, सूखे भूरे मैदान को देखा, संतरी रंग का आसमान में सूरज को डूबते हुए देखा और इन सब के सबको ट्रेन के विपरीत दिशा में, अपोजिट डायरेक्शन में जाते हुए देखा अपने खिड़की से, ठीक है। रेलवे स्टेशन पर क्या क्या चीज़ें बिकती है वही चीज़ दिया हुआ है सेम। तो चाय, books, gifts, cold drinks, toys, samosa, मिठाई, ये सब क्या होती है, ये और भी बहुत सारी चीज़ें बिकती है। जब आप ट्रेन पे ट्रेन में सफ़र करोगे तो आप ये सब चीज़ देखना कि क्या सच में बिकती है कि नहीं बिकती है, तो आपको इससे भी बहुत ज़्यादा चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। और क्या दिया है, नेक्स्ट क्वेश्चन कहाँ गया आप, क्वेश्चन नहीं है। अच्छा क्वेश्चन है, ट्रेन के बाथरूम में पानी क्यों खत्म हो गई? तो ऑब्वियस सी बात है, ट्रेन में पानी का टंकी होता है छोटा सा, है ना, और उस टंकी में क्या होता है, हर कोच में एक टंकी लगा होता है पानी का। अब ऑब्वियस सी बात है, लोग बार बार पानी यूज करेंगे तो पानी ख़त्म तो होना ही है, ठीक है। कल्पना करो कि अब तुम्हें ट्रेन में एक लंबे सफ़र पर जाना है, तुम अपने साथ मनोरंजन के लिए क्या क्या सामान लेके जाओगे? सबसे पहले पेट पूजा। हम तो सबसे पहले यदि हमको जाना हो तो सबसे पहले खाने पीने का एकदम मस्त सामान लेके जाना है कुछ। उसके बाद क्या लेके जाना है, कुछ किताबें लेके जाना है, खासकर कहानी की किताबें, इंटरेस्टिंग किताबें, खासकर भूत प्रेत वाली किताबें, ठीक है। उसके बाद क्या है, और भी बहुत सारी चीज़ हम लेके जा सकते हैं, जैसे कि ए, क्या बोले, कुछ गेम, जो मतलब छोटा मोटा कुछ गेम जैसे लूडो है ना, या श्री सांप गेम, और भी बहुत सारी चीज़ आप लोग सोचिए खुद कि आप लोग क्या लेके जाओगे, ये तो मेरा हो गया। चित्रों को पहचान कर लिखो रेलवे स्टेशन पर ये लोग क्या काम करते हैं, चर्चा करो, तो ये तो हो ही चुका है, ठीक है। तो ये रहा चैप्टर ख़त्म। और आप लोगों को ये चैप्टर अच्छा लगा, मेरा पढ़ाने का तरीका अच्छा लगा, तो आप लोग क्या कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। और क्या नाम है इस चैनल का, इस चैनल का नाम है Union Pathsala बच्चों, मत भूलिएगा, ठीक है। जल्दी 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 शेयर कीजिए तब ना अधिक लोग देखेगा, नहीं कीजिएगा तो कैसे होगा, ठीक है। Bye bye.